आज हमारा रिविजन का जो टॉपिक है वो है फाइनल अकाउंट्स ओफ नॉन प्रॉफिट सीकिंग और्गनाइजेशन या फाइनल अकाउंट्स ओफ नॉन ट्रेडिंग और्गनाइजेशन एक्जाम में 10 से 20 मार्क के बीच में यह चाप्टर में कहीं से भी क्वेशन उठके आ सकता है minimum 10 mark 5 mark का भी question बन सकता है जैसे subscription account बनाने का question 10 mark का 15 mark का 20 mark का हर type का question इस chapter से बन सकता है हमने last revise किया था final accounts बाला chapter ये chapter उससे बहुत related है क्योंकि इसमें हम लोगों को final accounts ही बनाना है बस फरक इतना ही है वो profit seeking organization के लिए बना रहे थे ये non-profit seeking organization के लिए बना रहे है तो इतना सा फरक है बड़ बनाना final accounts ही है main मुद्दा, main चीज, PL, balance sheet सब कुछ same रहेगा बस जो फरक आएगा वो business का activities में फरक आएगा transactions में फरक आएगा income expenses के nature में फरक आएगा वो चीज हम लोगों को main इस chapter में सीखने का है स्टार्ट करते हैं एक-एक बात करके सबसे पहला बात जो मिरे को करना है revision में ये not-for-profit organization हम लोग किसको बोलते हैं not-for-profit organization या non-trading organization या non-profit seeking organization किसको बोलते हैं ये organizations ऐसे organization हैं जो public के welfare के लिए या इनके जो members होते हैं इन organization के उन members के लिए अपना सारा पुंजी पैसा resources यूज करते हैं यो organization का motive profit earning, profit seeking नहीं है बट public को और अपने members को सेवा देना है उन organizations को हम लोग बोलते हैं non-profit seeking organization ये activities undertake करते हैं पैसों का lane-dain करते हैं कुछ business activities भी करते हैं बट इनके पास जो भी इन activities से पैसा आता है, resources आता है इनका कभी ये motive नहीं है कि उस पैसा को हम लोग अपने मालिक को बाटेंगे उस पैसा को हम लोग अपने मालिक को दे देंगे as dividend, ये इनका कभी motive नहीं रहता, ये बोलते हैं हमारे पास जो भी पैसा आएगा, जो भी resources होंगे जो भी आएगा वो हम लोग हपने members के welfare के लिए overall welfare के लिए या public के welfare के लिए use करेंगे ऐसी organization जिनका main motive profit कमाना नहीं है welfare करना है जो अपने profit को distribute नहीं करते welfare के लिए use करते है उन organization को हम लोग non-profit seeking organization बोलते हैं अगर non-profit seeking organization का आपको example चाहिए non-profit seeking का सबसे best example आपके सामने हैं आपकी institutes ICAI, ICMAI ये सारी institutes जो है ये non-profit seeking organization है ये जो आपसे पैसे लेते हैं अपनी activities कंड़ करते हैं इनका profit कमाने का कोई मुद्दा नहीं रहता इनके कोई मालिक नहीं होते जिन के लिए ये अपना पैसा यूज करते हैं ये सारा का सारा जो भी पैसा इनके पास आता है ये हमारे welfare के लिए students के लिए members के लिए industry के लिए खर्चा करते हैं यूज करते हैं तो ये non-profit seeking organizations है जितने भी NGOs होते हैं NGOs non-governmental organization जो welfare का काम करते हैं वो NPO होते हैं उसके बाद hospitals, clubs, clubs मतलब वाला नहीं, clubs मतलब जो पाड़ा का club आप देखते हो, rotary club देखते हो, lions club देखते हो, ये सारे clubs की बात कर रहा हूं उसके बाद schools, educational institute, not me, I am a private institute, I am not here for welfare only, I have also a profit seeking objective, जूट क्यों बोलना है कमाई करते हैं, घर चलाने के लिए कमाई करते हैं, मैनत करके कमाई करते हैं, welfare भी करते हैं, ऐसा नहीं है कि हम लोग सारा का सारा पैसा खुद के pocket में ले जाके Mercedes गाड़ी में घूमते हैं, अपना lifestyle भी है, उसके लिए भी पैसा कमाते हैं, और welfare भी साथ-साथ करते हैं, बट हम लोग non-profit seeking organization नहीं हैं, हम लोग profit seeking organization है, ये सारी जो organizations आपको दिख रही हैं, जो मैंने example लिखा, इनको हम लोग बोलते हैं, non-profit seeking organization, दो बात हमेशा ध्यान रखो, objective profit कमाना नहीं है, welfare है, profit कमा भी लिया, resources आ भी गया, तो उस resources को हम लोग किसी मालिक को बाटने के लिए नहीं रखे हैं, उस resources को welfare करने के लिए यूज करेंगे, ऐसे entities को non-profit seeking organization बोला जाता है, अब सर, ये non-profit seeking organization का काम profit कमाना नहीं है, business करना नहीं है, तो सर, हम लोग इसका accounting, final accounts क्यों बना रहे हैं, जो monetary activities, economic activities करते हैं, उन सब को अपना हिसाब day to day रखना पड़ता है, इन NGO से कोई मालिक जाके हिसाब नहीं लेता है, बट जो public है, society है, government है, इनके जो registration करने वाली authorities है, वो इनसे time to time हिसाब मांगते हैं कि तुमने क्या किया, क्या तुमने सच में welfare का का काम किया है कि नहीं किया, उसके final accounts financial statement बनाना पड़ता है, ताकि अपने stakeholder को information दे सके, कि are we really serving the people, I'll be learing, really helping for the welfare of the public or members at large, if we are not doing, then हमारा registration cancel हो जाएगा, हमारा certificate cancel हो जाएगा, अगर हम लोग कर रहे हैं, तो हमें income tax में exemptions मिलेंगे, government हमें सुविधाय देगी, grant देगी, subsidy देगी, तो इनको भी अपने financial statement maintain करने पड़ते हैं, ताकि वो time to time information लोगों को pass on कर सके, सर क्या इनके financial statement में trading, PL, balance sheet बनेगा, answer is नहीं, इनके financial statement में trading, PL, balance sheet ऐसे नहीं बनता, इनके financial statements में हम लोग बनाते हैं तीन चीज, तीनों चीज का नाम सिखाया हुआ है receipt and payment account, दूसरा income and expenditure account, तीसरा balance sheet, balance sheet आपको already बनाना आता है statement of assets and liabilities, अब receipt payment income expenditure क्या हो गया, receipt payment is nothing but a summarized cash book, summarized cash book, हम लोग profit seeking organization में एक cash flow statement बनाना सीखेंगे, इंटर लेवल पे सिखाऊंगा, जब आप companies के financial statements बनाऊगे, तो companies को एक cash flow statement बनाना होता है, वो भी summarized cash book ही है, तो इन लोग को भी एक summarized cash book बनाना है, जिसको receipt and payment account मोलते है, income expenditure account is nothing but the profit and loss account, ये लोग trading PL अलग से नहीं बनाते, ये लोग income and expenditure account बनाते हैं, जो PL ही होता है, जिससे ये लोग calculate करते हैं, इनके पास कितना surplus बचा, या तीन चीज, ध्यान से, एक हो गया receipt and payment account, दूसरा हो गया income and expenditure account, तीसरा हो गया balance sheet, डना है बात, अब एक एक final accounts के बारे में कुछ छोटी-छोटी चीजे मिरको आपसे discuss करनी है, मैंने आपको copy में बहुत अच्छी तरीके से ये चीजे लिखाए थी, तीनों का एक diagram बना के, receipt payment, income expenditure, balance sheet, ध्यान से सुनते जाना, receipt payment account क्या है, सर कुछ नहीं है, ये एक summarized cash book है, ये एक summarized cash book है, ठीक है, अब मेरे को एक बात बताओ, cash book में आप क्या record करते हो, सर, cash book में हम लोग record करते हैं, कहां-कहां से पैसा आया, यानि receipts of cash, और कहां-कहां पर पैसा हमने use किया, यानि payments of cash, यहां पर भी हम लोग record करेंगे कि NTO के पास किस-किस सोर से पैसा आया, और कहां-कहां इसने पैसा use किया, the receipts and payment, अब ये receipt पेमेंट फरक नहीं पड़ता capital nature की हो या revenue nature की हो cashbook जब हम लोग बनाते थे तो sales से पैसा आया तो भी वहाँ दिखाते थे capital का पैसा आया तो भी दिखाते थे fixed asset wage के आया तो भी दिखाते थे fixed asset wage ने के खरीदने के लिए पैसा लगा तो भी दिखाते थे purchase करते थे तो भी दिखाते थे salary का खर्चा लगता था तो भी दिखाते थे तो जब मैं receipt payment बनाऊंगा हमेशा याद रखना यहाँ पर capital nature के receipt payment भी आएंगे revenue nature के भी receipt payment आएंगे तो दो चीज बोला कहां कहां से पैसा आया कहां कहां use किया during the period दूसरा चाहे capital nature से आओ चाहे revenue nature से आओ फरक नहीं पड़ता यहाँ दोनों ही चीज आएगा तीसरा मैंने आपको बोला था यहाँ पर हम लोग accrual basis follow नहीं करेंगे cash basis follow करेंगे हम लोगों को मतलब होगा कितना मिला कितना दिया अक्रियों कितना हुआ उससे हम लोगों को receipt payment बनाते से में ध्यान नहीं देना है चौथा क्योंकि यह cash book बना रहे हो अगर कोई non cash nature के items है non cash nature के items उनको हम लोग यहाँ पर consider नहीं करते हैं क्योंकि वो non cash nature के उनमें ना कोई receipt हुआ ना कोई payment हुआ receipt payment हमेशा start होता है opening and opening balance of cash and bank और end होगा हमेशा closing balance of cash and bank तो starting point opening cash balance, opening bank balance, ending point closing cash balance, closing bank balance total मैंने 5 point बोला वापस एक बार सुलो पहला यहाँ पे हम लोग दिखाते हैं सारा receipts of cash, सारा payments of cash चाहे revenue nature का, चाहे capital nature का तीसरा starting opening balance of cash bank, ending closing balance of cash bank, non cash nature के item नहीं दिखाएंगे यहाँ पर तो यह एक basic characteristic है receipt payment, बनाते समय यह 4-5 point आपको हमेशा याद होने चाहिए accrual basis follow नहीं करना है, cash basis follow करना है, तो यह हो गया receipt and payment account सर, proprietorship में आपने हमें ऐसा कोई receipt payment account बनाना नहीं सिखाया final accounts में सर, इन लोगों के लिए यह receipt payment account इतना जरूरी क्यों है, हम लोगों को तो यही चेक करना है न, कि इनके पास जो भी पैसा आता है यह लोग कहां-कहां use करता है, कहीं यह पैसा आपने मालिक लोग को बाटने के लिए यह आपने जो trustee वगएरा लोग है, उनके personal use के लिए तो उठा नहीं लिया है 100 करोड रुपया सबसीडिया है, 100 करोड रुपया trustee साफ करके ले गया तो ऐसा organization को क्या आप benefits देंगे, answer is no तो यह receipt payment से आपको पता चलता है, कहां-कहां से पैसा source हुआ और कहां-कहां पे उसको apply किया गया है, whether welfare activities are being carried on properly or not तो इसी लिए receipt payment account is a very important part of final accounts of a non-profit seeking organization आगे चलू, next, questions अभी ने, next, income and expenditure account income expenditure account इस type के, इस type के organization का क्या है, profit and loss account profit and loss account हम लोग क्यों बनाते थे सर, net profit, net loss calculate करने के लिए यहां पे भी हम लोग profit and loss account बनाते हैं, profit and loss calculate करने के लिए बढ़ यहां पे नाम बदल जाएगा, यहां पे उसका final result निकलेगा surplus या deficit surplus मतलब जब आपका income exceed करेगा expenditure को, income exceed करेगा expenditure को surplus, expenditure exceed करेगा income को तो उसको क्या बोलेंगे, deficit, true false में आ सकता है, ध्यान रखना when the income of an NTO exceeds its expenditure, the resultant figure is surplus, when expenditure exceeds income, the resultant figure is deficit always remember the two names, बहुत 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 important, आगे चलता हूँ, income and expenditure account का कुछ characteristic, पहला, यह एक revenue nature का account है, यहां पे capital nature के items नहीं आएंगे, जब भी income expenditure बनाएंगे, सिर्फ revenue nature के receipts payment आएंगे, यानि sales purchase, sales purchase ऐसे example दे रहा हूँ, sales purchase, regular expenses, यह सारी चीज़े आएंगे, capital expenditure, capital receipt यहां पे दिखाई नहीं देगा, number one, number two, यह हमेशा accrual basis पे बनेगा, accrual basis बोलता है, खर्चा या income, अगर इस साल से related है, इस साल अक्रीव हो गया तो दिखा दो, actual payment हुआ या नहीं हुआ, उससे हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, तो यह हमेशा accrual basis पे बनेगा, तीसरा, इसका final result होगा, surplus यह deficit for the period, पूरे साल बर में काम करके कितना surplus यह कितना deficit, चौथा, यहां पे cash, non-cash का कोई वाइफर केशन नहीं है, यहां non-cash items भी हम लोग दिखाएंगे, जैसे depreciation, कोई provision बनाना हुआ, वो सारे items भी यहां पर दिखाई देंगे, तो both cash and non-cash items will भी shown है, तो मैंने क्या बोला, revenue nature के item आएंगे, capital nature के नहीं आएंगे, accrual basis पे बनेगा, number 3, number 3 क्या बोला, मैंने cash, non-cash दोनों आएगा, number 4, surplus यह deficit इसका final result होगा, तो दो type के final accounts के बारे में हमने समझा, दो type, receipt payment account, income expenditure account, दोनों में फरक क्या है, receipt payment, cash basis, income expenditure, accrual basis, receipt payment, capital revenue, दोन इधर सिर्फ revenue nature का, इधर non-cash item नहीं आएगा, इधर non-cash item आ सकता है, इधर closing balance of cash bank निकलेगा, इधर surplus deficit निकलेगा, exam ने question आ सकता है, difference between receipt payment and income expenditure, तो आपको यह सरा points लिखना पड़ेगा, और मैंने आपको class की copy में सबसे शुरू में, final accounts के components दिखाये थे, और उनके बारे में brief description आपको दिया होगा, आज चेक कर सकते हो copy, पहले बताईए, दोनों ठीक है, सर एक चीज़ और बता दो न, दो के बारे में बता दिया है, तो तीसरा भी बता दो balance sheet, बताने की जरद नहीं आपको पता है, balance sheet point statement है, assets and liabilities का statement है on a particular date, माल लो 31st March का final accounts बना रहे हो, तो 31st March के NTO के पास कितने assets है, कितने liabilities है, वो सारा सारा आपको balance sheet में दिखाए देगा, total of asset side will be equal to total of liability side, एक बात ध्यान से याद रखना, यहाँ पर अगर total assets से liability minus कर दो external, तो जो बचेगा उसको capital नहीं बोलके हम लोग capital fund बोलते है, capital fund, general fund या accumulated fund, यह capital fund कहां से आता है, members लोग देते ह इनके पास जो पैसा आता है, जिसके पीछे कोई अलग obligation नहीं होता है, जो regular donations वगेरा आते है, उससे इनका यह capital बनता है, यह surplus वगेरा होगा, उससे इनका यह capital build होता है, तो यह capital fund बोला जाता है, general fund बोला जाता है, accumulated fund बोला जाता है, इनके capital को, तो balance sheet जैसे आप बनाते थे वैसा ही balance sheet यहाँ पे भी बनेगा, उस भीन जितने assets liability है आपको एक statement बना के सारा present करना है तो दो point अभी तक आपको discuss किया, पहला point discuss किया, एक non trading organization क्या होता है दूसरा point discuss किया, non trading organization के final accounts पे तीन statement, receipt payment, income expenditure, balance sheet कोई बच्चे को doubt, कोई बच्चे को doubt, आप लिख सकते हो अगर यहाँ तक कोई doubt है तो क्योंकि इसके बाद मैं main बातों पे आ जाओंगा, आप main बाते शुरू होंगी चले आगे, ठीक है, अब हम लोगों को पढ़ना है, मैंने आपको जैसे बोला था यह non trading organization का, जो final accounts है, वो normal final account से कहाँ differ करेगा एक तो आपका purpose या motive profit कमाना नहीं है, दूसरा, हम लोग जब normal final accounts बनाते थे, वहाँ पर हम लोगों का जो रहता था, income expenditure वो रहता था, sales, purchase हम लोग कोई goods में deal कर रहे है, services में deal कर रहे है, etc. यहाँ पर हम लोग good services में deal करें, ऐसा जरूरी नहीं है, तो इनका जो nature of income होता है, nature of expenditure होता है, वो बिल्कुल अलग होता है from a normal profit seeking organization, तब से पहले तुमको समझना चाहिए कि इनका main पैसा आता कहां से income, और यह पैसा use कहां करते है, the sources of funds and the application of fund, यह आपको समझना बहुत जरूरी है, मैंने कुछ mark किया है, कुछ words, ध्यान से सुनना, इनको describe करूंगा, subscription, ordinary donations, membership fees, entrance fees, grant from local authorities, income from investment, यह सारे जगा से इनके पास पैसा आता है time to time, मैंने आपको इन सारे words के बारे में यह कुछ ना कुछ समझा के रखा है, final accounts के लिए, final accounts के लिए सबसे main चीट जो आपको इनके बारे में समझना है वो यह है, इन items का nature क्या है, कौन से item revenue nature के है, क्योंकि वो revenue nature के item जाएंगे income expenditure में, कौन से item capital nature के है, क्योंकि वो capital nature के item जाएंगे balance sheet में, तो आपको सारे item का मतलब के साथ साथ उनका nature समझना बहुत ज़रूरी है, और हम लोग ने class में इसको one by one discuss किया था, सबसे पहला item, सबसे पहला item मैं discuss करने जा रहा हूँ आपके साथ, donation, donation क्या होता है, donation is nothing but the voluntary contribution received from someone, voluntary contribution, अगर कोई इनसान, चाहे वो member हो, चाहे वो न हो NTO का, अगर वो अपने इच्छा से, स्वेच्छा से कुछ contribute करता है, पैसे, एक non-trading organization को, उसको हम लोग बोलते है, donation, ये donation, दो तरीके का हो सकता है, दो तरीके का सिखाया था, नाम बता सकते हो, तो याद करके बताओ, एक होता है general donation, general donation, और एक होता है specific donation, अगर donation के पीछे, अगर donation के पीछे, कोई particular specific obligation ना लगाया जाए, आपको donation कर दिया, जो काम में यूज करना है करो, उसको हम लोग बोलते है general donation, अगर किसी donation के पीछे, एक specific obligation लगा दिया जाए, उसको हम लोग बोलते है specific donation, example, तिरुपती मंदिर, ठीक है, मंदिर में जब आप घुस्ते हो, मंदिर आने वाला होता है, तो एक बड़ा सा चड़ावा का घड़ा होता है, उस घड़े में जो हम लोग चड़ावा contribute करते हैं, वो भी एक टाइप का donation है, voluntary इच्छा से हम donate कर रहे हैं, वो donation होता है, general donation क्योंकि उसके पीछे कोई specific आपका obligation है, या आप कोई specific बात नहीं बोल रहे हो, जैसे मंदिर को यूज करना है करेगा, चाहे maintenance के लिए, repair के लिए, प्रशाद के लिए जो काम में यूज करना है, बट मालों वही पे एक counter बनाये हो है, जहां पर बोल रहा है कि तिरुपती मंदिर के बाहर हम लोग एक guest house बनाएंगे, ताकि सारे लोग आके रह सके, तो जो contribute करना चाहे है, please आके करे, अगर आप इस चीज के लिए पैसा contribute करत क्या, तो वो जो काम में यूज करना है करो, बट जब तक धर्मशाला complete नहीं होता, ये पैसा किसी और काम के लिए यूज नहीं हो सकता, इस type के donation को हम लोग बोलते है, specific donation, general donation जो होता है, general donation ध्यान से, ये revenue nature का item है, ये regular course of receipt है, क्योंकि revenue nature का item है, इसको हम लोग income expenditure account में as an income द दिखाएंगे, वो मेरा revenue nature का receipt है, पट specific donation के पीछे, क्योंकि specific obligation लगा हुआ है, ये मेरा capital nature का receipt है, और इसको हम लोग हमेशा balance sheet में दिखाएंगे, इसको हम लोग हमेशा balance sheet में दिखाएंगे as a liability, और जब भी specific donation आएगा, उसको balance sheet में जब liability दिखाएंगे न, हमेशा पता है, क्या बोल के आप लिखेंगे, fund बोल के लिखेंगे, अगर आपको building के लिए पैसा मिल रहा है, तो आप उसको building fund बोल के denote कर देना, धर्मशाला के लिए पैसा मिल रहा है, तो धर्मशाला fund बोल के denote कर देना, prizes के लिए, scholarship के लिए लोग donate कर रहा है, तो scholarship fund, price fund बोल देना, अग अगर कोई पैसा किसी specific obligation के लिए आपको दिया जाए तो हम लोग उसको fund बोल के as a liability show करते हैं जब तक वो obligation खतम ना हो जाए एक बार obligation खतम हो गया फिर कोई दिक्कत नहीं है वो आपका खुला पैसा है जहां use करना करो तो अगर पैसा बच गया तो वापस उन लोगों को बुल जाना है बार तो एक चीज यहां पे लिखा हुआ है the term fund is specifically applicable to the amount collected for a specific purpose when these are invested example scholarship fund price fund etc. तो यह fund basis हम लोग accounting बोलते हैं अगर कोई donation किसी specific obligation के साथ आता है तो उसको fund बोल के हम लोग denote करते हैं तो एक दम simple इदर अगर general donation आया general donation revenue nature का item है income expenditure specific donation आया capital nature का item है balance sheet में liability side fund बोल के denote करेंगे ध्यान से मेरा बास सुनना general donation PL में जाके खतम हो गया बट specific donation तब तक चलेगा जब तक उसका काम खतम ना हो जाए तो जब हम लोगों को इस fund के उपड़ donation मिलेगा हम लोग इसको balance sheet में liability side दिखाते जाएंगे journal entry बोल रहा हूँ बहुत ध्यान से सुनना very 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 important journal entry बोल रहा हूँ bank account debit to building fund bank account debit to price fund जो भी related fund है पैसा आया bank account debit और उस fund में credit कर दिया ठीक है अब इस fund से मैं खर्चे करूँगा building fund से खर्चा करूँगा तो building बनेगा price fund से price देने के लिए खर्चा करूँगा अगर मैं building fund यानि कोई asset के लिए fund बना रहा हूँ और उससे खर्चा करूँगा तो जब भी asset construct होगा मैं asset account debit करूँगा मालो building fund से मैंने 50,000 रुपय निकाले building के लिए तो मैं journal entry करूँगा building account debit to cash account एक asset create होगा price fund से price के लिए पैसा निकाला अब price हमारा asset नहीं है ये तो हमारा खर्चा है बट क्योंकि इसके लिए एक fund बना हुआ इसको आप PL में नहीं डालोगे already इसके लिए पैसा आपके पास है तो ये हमेशा हम लोग fund से निकालेगे हम लोग journal entry करेंगे देखो क्या price account debit to cash price दिया और ये price price fund से deduct हो जाएगा price fund account debit to price आप एक entry कर सकते हो price fund account debit to cash आपका fund कम हो जाएगा क्योंकि आपने fund का कुछ पैसा price देने में use कर लिया बच्चे हमेशा एक दिक्कत होता है आपको सर building fund से पैसा लग रहा है तो आप building fund नहीं लिख रहे हो बट price fund से पैसा लग रहा है तो आप price fund लिख रहे हो ऐसा क्यों क्योंकि building fund से पैसा निकल रहा है तो एक asset create हो रहा है जब भी asset create होगा asset account में debit होगा बट price fund से कोई asset create नहीं हो रहा है इसलिए मैं fund को कम कर रहा हूं क्योंकि price is not my asset वो खर्चा है अगर मैं price to cash भी करूंगा तो वो खर्चा right off करने के लिए price fund account debit to price मेर को करना पड़ेगा तो always remember अगर आप कोई specific donation receive करते हो for the purpose of an asset तो वो खर्चा asset account में debit होगा जब भी आप खर्चा करोगे अगर कोई revenue nature के लिए आप पैसे के लिए fund receive करते हो तो वो हमेशा fund से deduct हो जाएगा price fund account debit to cash यहाँ पर main difference है जो आपको ध्यार रखना है बहुत बार ऐसा होता है हमारे पास fund बहुत बढ़ा आ गया बट एक बार में सारा पैसा नहीं चाहिए तो non trading organization क्या आता है इस पैसे का investment कर देता है FD में डाल देता है government securities में डाल देता है equity shares मत खरीद लेना market में जाके फाटका मत कर लेना यह सब secured investment में पैसा डाल देते है जब हम लोग investment purchase करते है एक तम basic investment account debit to bank अगर price fund से है तो price fund investment building fund से है तो building fund investment account debit to bank asset आ गया building fund investment बोल के अब इस investment पर हमको time to time interest मिलेगा यह जो interest मिलेगा यह मेरा income है बट यह जो income है ना यह मैं कोई और काम के लिए use नहीं कर सकता यह building fund के पैसे से आयोगा income है यह building fund account में ही चला जाएगा कोई भी income अगर हाँ प्रिंसीफ करते हो on temporary investment of these fund बनी वो हमेशा उसी fund account में credit होगा journal entry बोल रहा हूँ interest मिल रहा है bank account debit to interest interest account debit to PL नहीं interest account debit to building fund और वो fund में जाके पैसा add हो जाएगा always remember fund के लिए donation आएगा fund में add कर दो fund से पैसा invest किया तो investment asset आ गया उस asset से अगर कोई interest आ गया तो वो भी fund में add कर दो fund से अगर कोई खर्चा किये building बनाने के लिए किये तो building आ जाएगा price के लिए किये तो fund से ही less कर दे ना क्योंकि price is not our asset वो हमने दे के खतम कर दे क्या सारे बच्चे को ये fund based accounting clear है क्योंकि बच्चे आपको दिक्कत होता है कहां कहां दिक्कत होता है बता देता हूँ पहला दिक्कत होता है सर building fund से खर्चा किया तो building fund debit क्यों नहीं किया क्योंकि asset बना रहा हूँ asset में आएगा price fund से खर्चा करूँगा तो price fund कम करते जाओगा fund से related अगर कोई investment है और उससे कोई interest आता है तो वो fund में ही credit होगा वो कभी भी PL में नहीं जाएगा और इसके उपर आपको पता है true false exam में आ सकता है any income from temporary investment out of building fund shall be credited to PL answer is false it cannot be credited to PL it shall be credited to building fund क्योंकि वो obligation है वो पैसा भी आपको building के लिए use करना है वो पैसा आप अपने काम के लिए use नहीं कर सकते तारे बच्चे एक बार चैट में लिखके बताओ क्या सबको fund accounting clear है fund accounting is very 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 important और कुछ नया है जो आपने सीखा है बच्पन में normally नहीं करते हैं आप लोग very good very good very good तुम लोग सब जागा हुआ है very good thank you आगे चलता हूँ donation के बाद entrance and admission fee entrance fee या admission fee क्या होता है जब भी member पहली बार किसी NTO का member बनता है तो उससे एक लमसम payment लिया जाता है at the time of his entry और admission to the NTO इस piece को हम लोग बोलते है entrance या admission fee क्योंकि ये one time receipt है ये interest या admission fee हमारे लिए पता है क्या है capital receipt है कौन सी receipt है capital receipt है क्योंकि ये capital receipt है पता है हम लोग इसको क्या करते है balance sheet में capital fund से add कर देते है balance sheet में capital fund से add कर देते हैं सर एक doubt है सर एक doubt है एक example repeat करिए मांसी करूँ गड़ सर एक doubt है क्या doubt है सर यहाँ पे capital receipt था आपने balance sheet में liability बोलके दिखाया यहाँ पे भी capital receipt है बट आप liability बोलके नहीं दिखा रहे हो आप capital fund में add कर रहे हो ऐसा क्यों कोई बच्चा इसका अंसर दे please मैं फिर से बोल रहा हूँ specific donation भी एक capital receipt था बट मैंने उसको बोला balance sheet में liability side में दिखाऊ liability बोलके capital fund में add मत करो बट यहाँ पे मैंने उसको बोला कि capital fund में add कर दो liability बोलके नहीं दिखाना है बच्चे लिख रहे है liability attached है पहले वाले fund से कोई obligation नहीं है इससे related कोई obligation नहीं very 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 good आपके concept बहुत clear है जो मेरा donation लियावा था उसके पीछे मेरा obligation था जब भी मेरा कोई specific obligation होता है मैं उसको capital fund नहीं बोल सकता हूँ capital fund मतलब there is no obligation जैसे इच्छा वैसे यूज़ करो but liability मतलब there is an obligation उसको पहले मैं वो काम के लिए यूज़ करूँगा जब तक वो काम खतम नहीं होगा तब तक मैं इसको और दूसरे काम में यूज़ नहीं कर सकता इसलिए एक बात सिखायता याद है building fund जैसे ही building बन जाए building complete हो जाए building fund में जो भी balance बचेगा एक बड़ा balance हाएगा वो बड़े balance को capital fund में transfer कर देना क्यूँ जब building बन हो गया उसका काम complete अब उसको मैं कोई भी काम में यूज़ कर सकता हूँ उस capital fund का एक part building है जो मैं कोई भी काम में यूज़ कर सकता हूँ किसी लिए उसको हम लोग liability बोलके नहीं दिखाते है capital fund से add करते हैं बिल्कुल बहुत अच्छा आपका answer आया thank you so much अब सुनना मेरी बात एक चीज यहाँ पर लिखा हूँ है वो चीज आपको पढ़ाना चाहता हूँ such fees which are payable by a member on admission to a club or society are normally considered as capital receipt credited to capital fund this is because these do not give rise to any specific obligation towards the member जो आपने बोला ना वो यहाँ थ्यारी में लिखा हूँ है मैं हमेशा मैट पढ़ने मैंने class में बोल दिया बट मैं मैट पढ़ने क्यों बोलता हूँ आपका उससे concept बहुत अच्छे से clear होता है आगे nevertheless ध्यान से सुनना अब capital receipt है तो capital fund में दिखा दिया बट अगर यह entrance fee और admission fee का amount बहुत कम है और मालो सिर्फ जो admission के समय जो खर्चा लगा उसी को हमने उससे collect किया उस case में फिर वो admission fee को entrance fee को हम लोग पता है capitalize नहीं करेंगे as an income revenue income expenditure account में ढाल देंगे अगर entrance fee का amount बढ़ा है tuition के time जो खर्चा किया stationary वगरा जो use किया उसमें use किया है तो उसको आप income expenditure में डाल देना as an income बट यह जो भी आप करोगे this depends on the requirement of the question आप अपने हिसाब से decision मत लेना question silent है तो entrance fee हमेशा capitalize question अगर कुछ बोले तो ध्यान देना जैसे कुछ question बोलता है 50% capitalize 50% revenue तो आपको फिर 50% capital fund में डालना 50% income expenditure में डालना पढ़ेगा entrance fee के बारे में सब बच्चों को clear है क्या बात आगे चलता हूँ subscription यह subscription recurring nature का receipt है recurring nature का receipt यह NTO को अपने member से मिलता है member से मिलता है regular basis में हर महीना हर साल जैसा हमारा policy है क्योंकि यह recurring nature का receipt है यह revenue receipt है क्योंकि यह revenue receipt है यह पता है कहा जाएगा income expenditure account में जाएगा इसको हम लोग income expenditure account में income show करेंगे under a cruel basis यह subscription सबसे important income है एक non trading organization का और आपने sums करते भी देखा होगा कि सबसे जादा जो दिमाग लगाना पढ़ता है इसी subscription में लगाना पढ़ता है इसी लिए मैंने एक subscription account आपको बनाना सिखाया था जो final account chapter में भी आपको सिखाया है वाई income account बोलके एक बार वो आपके लिए बना देता हूँ यहाँ पर चेक करना please चेक करना please subscription account सारे बच्चे एकदम attention के साथ very important debit सबसे पहले two balance bd debit side में five balance bd credit side में मेरे को कोई बच्चा बता है debit side का opening balance very good समीर का अंसर आ चुक है समीर को पता था भाया पूछेंगे opening accrued यह वो subscription का पैसा है जो last year accrued हो गया था अभी तक मिलेगा मिला नहीं इस साल मिलेगा मेरा asset है debit कर दिया मिलेगा मेरा asset है debit कर दिया यह क्या हो गया बताओ very good मांसी opening pre-received यह मेरी liability है last year advance में मिल गया जबकि services साल देनी है तो यह liability है credit side जो subscription मेरे को receive हो रहा है income receive होता है तो journal entry cash account debit to income तो buy cash account जो subscription मेरे को during the year receive होते जा रहा है वो buy cash फिर आगया closing balance please अब ध्यान से बताओ अब ध्यान से बताओ यह two balance CD किसका है two balance CD किसका है closing pre देखो earn earned income और pre-received अलग-अलग होता है please ध्यान से earn earned होता है earn earned earn earned वही है ठीक है बट अगर accrued बोलते हो तो अलग होता है earn earned और pre-received same है earn earned मतलब कमाया नहीं है पर मिल गया ठीक है very good closing pre-received और इधर हो गया closing accrued सब दियावा रहेगा question में तुमको सिर्फ place करना है समझ के अब बताओ जो difference income मेरा इस साल का बचा वो कहां चला जाएगा वो चला जाएगा income expenditure account में ये income for the year ये income for the year income and expenditure account में चला जाएगा क्या कोई ऐसा बच्चा है class में जिसको ये account अब बनाना नहीं आता हो आप दोनों तरीके से बना सकते है आप account भी बना सकते है आप statement wise भी calculation कर सकते है मैं ये तरीका आपको prefer करने बोलूँगा दो reasons है बहुत बार होता है बोल देता है subscription account बनाओ और दूसरा ये क्या है एक stereotype तरीका है तो आपको हमेशा याद रहेगा चीजे चेंज नहीं करनी income expenditure दिया हुए तो cash निकल जाएगा cash दिया हुए तो income expenditure निकल जाएगा तो आपको हमेशा याद रहेगा क्या सबको ये तरीका clear है बिलकुल सबको ये तरीका हाँ या ना बोला क्योंकि सबसे important है very good very good very good चलो subscription के बाद next income में चलता हूँ subscription के बाद next income में मैं चलता हूँ life membership fee life membership fee मतनब ये तोड़ तोड़के हर साल subscription लेने से अच्छा एक बार में पूरे life membership के लिए fees ले लो आप एक बार में फीस दे दो हम पूरे life भर आपको serve करेंगे यह life membership fee क्योंकि एक बार मिलती है यह हमारी capital receipt है अब बहुत बहुत ध्यान से यह life membership fee का क्या होगा आगे यह depend करता है firm की या NTO की policy पर ऐसे यह life membership fee को पता है आपको as a liability show करना चीए दो यहां लिखा हुआ है it is added directly to capital fund but is life membership fee के पीछे आपको अपने लोगों को service provide करनी है यह life membership fee को ना हम लोग deferred income बोलके treat करते हैं क्या बोलते है deferred income यानी income मिल गया है पूरा का पूरा अब बस service provide करना है throughout the life life membership fee का दो treatment हो सकता है पहला treatment over the period of his membership expected period of membership 10 साल रहेगा 20 साल रहेगा etc हम लोग इस life membership fee को straight line basis पे amortize करके PL में as an income दिखा सकते हैं जैसे example पांच लाक रुपया का life membership fee मिला 5 लाक रुपया का life membership fee मिला हमको लग रहेगा 10 साल 10 years एक expectation लेके अगर पांच लाक मिला है 10 साल के लिए तो हर साल का 50,000 हम लोग life membership fee से हर साल 50,000 रुपया निकालके income expenditure में as an income दिखाएंगे तो पहला साल 5 लाक रुपया balance sheet में life membership fee 50,000 income expenditure साड़े चार बचा second year वापस 50,000 फिर third year वापस 50,000 दिखाएंगे दूसरा life membership fee को पड़े रहने दो as a liability जब तक वो हमारा member है हम उसको serve करेंगे जिस दिन उस member की death हो जाए या membership खतम हो जाए उस दिन पूरा का पूरा life membership fee को उठा के capital fund में डाल देना तो life membership fee को दो से treat कर सकते हो एक हो गया capital receipt पूरा का पूरा as a liability balance sheet में दिखा के रखूँगा जेस दिन उनका membership खतम होगा capital fund में डाल दूगा दूसरा deferred income over the period of his membership धीरे धीरे करके उसको income expenditure में डाल दूगा question आपको बताएगा आपको करना क्या है normally question आपको यही बोलेगा balance sheet में as a liability दिखा द जब तक member है तब तक और उसके बाद capital fund में transfer कर दो यह था तीसरा वाला next वाला life membership fees आप यह दोनों पढ़ सकते हैं आप यह दोनों पढ़ सकते हैं एक बार read करो मेरे हिसाब से सारे बच्चे please read करें इंद्र कोई आया है शाय फिर पानी दो कोई आया है शाय the entire amount may be carried forward in a special account and until the member dies when the same when the same may be transferred to the credit of accumulated fund जब तक member है तब तक accumulate करके रखेंगे life membership fee जिस दिन वो गया उस दिन पूरा का पूरा general fund में चला जाएगा capital fund में दूसरा an amount equal to normal annual subscription हर साल का annual subscription may be transferred to income expenditure balance carried forward till it is exhausted जब तक वो है रहेगा if however member dies before the whole amount is transferred जो balance बचेगा एक बार में general fund में डाल देना या एक बार में capital fund में add कर देना तो दो तरीका धीरे धीरे करके income expenditure में दिखा के खतम करें दूसरा रहने दो जिस दिन उसका death हो पूरा का पूरा capital fund में डाल देना एक बच्चे ने question दिया भया कौनसा treatment करेंगे अगर mention नहीं है तो आपका जो question आता है वो एक साल का question आता है आपको दो तीन चार पान साल का balance sheet नहीं बनाना होता है पी एल नहीं बनाना होता है तो आप इसको as a liability balance sheet में दिखा देना क्योंकि आगे काम को करना नहीं है तो उसके बारे में हम लोगों को उस दिमाग लगाने का ज़रत नहीं है अगर करना होगा तो question साफ करेगा कि इसको amortize करना है या रहने देना है question आपको खुद बताएगा which has to be followed life membership fee सबको clear है तो मैंने क्या क्या discuss किया donation, general specific, general revenue, specific capital, subscription, revenue nature, entrance fee, capital nature, life membership fee, capital nature ये चारो important discuss किया हुआ है क्या आपको चारो clear है आगे चलू next specific general हो गया next point मेरेको जो discuss करना है वो है legacy legacy किसको बोलते है अगर कोई इनसान मरते समय अपनी will के तहत, will के तहत, कुछ portion of his estate अगर किसी NTO को non-profit seeking organization को दे कर जाता है वो पैसा जो मिलता है उसको हम लोग बोलते है legacy ये पैसा क्योंकि एक ही बार मिलता है इनसान से आपको तो ये एक capital receipt है, कौन सा receipt है, capital receipt है क्योंकि ये capital receipt है, हम लोग इसको balance sheet में capital fund के साथ add करके दिखाएंगे ये सब पैसा में normally कोई obligation नहीं होता है, ये सीधा capital fund में add कर दो तो legacy से related जो भी पैसा आएगा, that is to be added to the capital receipt है इसके बाद आया endowment fund, endowment fund donation क्या हो गया, ये fund जिसके पीछे आपको एक specific purpose दिया जाता है यानि माल लोगो will के तहर लिखके जा रहा है कि ये पैसा, आप सिर्फ यूज करोगे एक धर्मशाला बनवाओगे धर्मशाला बनवाओगे हमारे non-profit organization के लिए, अगर ऐसा कोई आपको कोई specific donation के लिए या specific काम के लिए कुछ पैसा दिया जाए, उसको हम लोग बोलते है endowment fund donation क्योंकि specific obligation है, इसको हम लोग liability side of the fund में एक fund बोलके दिखाएंगे liability side of the balance sheet में, ये capital fund में add नहीं होगा तो legacy added to capital fund, जबकि ये कहा जाएगा, balance sheet का liability side fund बोलके दिखाई देगा और यही चीज हमने पहले भी पढ़ रखा है, तो इसमें कोई घ्यान नहीं है आगे, एक चीज और हमेशा ध्यान रखना, एक receipt और आ सकता है, receipt कहा से, receipt from business activities हो सकता है, एक non profit seeking organization कोई business activity undertake कर रहा हो, जैसे मैंने आपको example दिया था, इसकोन temple के नीचे गोविंदा restaurant, या मंदिर के, मंदिर के प्रांगन के अंदर मालो कोई अगरवत्ति वगरा बेच रहे हैं, या कुछ बेच रहे हैं, जो मंदिर trust का खुद का है, बाहर वाले लोग का नहीं, मंदिर trust का है, अगर कोई business activity undertake किया जा रहा है, एक NTO दौरा, त उससे आयोई सारे पैसे revenue nature का है, अगर ये revenue nature का है, तो उस activity से जो भी profit होगा, ये profit हम लोग income expenditure account में दिखाएंगे, मालो restaurant में काम करके पुरे साल भर sales हुआ 10 लाग, cost of goods sold है, मालो 9 लाग, 1 लाग रुपया का profit, ये 1 लाग रुपया का profit income expenditure में, ऐसा revenue income हम लोग दिखाएंगे हम लोग ने बात की थी, याद है, अगर कोई business activity undertake कर रहा है, तो उसके लिए एक separate trading account बना लो, जैसे restaurant trading account, बार trading account, ये trading account आप बना लो और इस trading account से income calculate, profit calculate करके income expenditure में दिखा दो, तो NTO का एक तरह से और पैसा आ सकता है, उसका कोई business activity undertake करके, ये business activity के लिए हम लोग एक separate trading account बना और इस trading account से आने वाला profit हम लोग income expenditure account में as an income दिखाएंगे, क्या सारे बच्चों को कितना दूर तक का बात, क्यूंकि यही main बात है, ये समझ में आ गया ना, chapter complete है, और income समझना जादा ज़रूरी है, खर्चे में दिक्कत नहीं होगा, fixed asset related खर्चा है, capital expenditure, normal related खर्चा, revenue expenditure, fund से related खर्चा, fund में जाएगा, तो ये सारी चीज़ें आपको समझ में हा जाएगी, main जो है, वो income समझना है, capital nature, revenue nature, income expenditure, balance sheet, etc, सारे बच्चों को यहां तक clear है, एक बार बता दो, हाँ clear है, तो फिर मैं थोटा थोटा बात करके, question की तरफ बढ़ूँगा, मेरा major discussion complete हो गया है, मैं main sources of income, यहां तक done है, आप सुनना ध्यान से बात, last बार discuss करने जा रहा हूँ, फिर question कराऊंगा आपको, तीन तरीके के, चार तरीके, ओ, honorarium क्या होता है, honorarium एक तरीके का खर्चा है, non-profit seeking organization का, माल लो, हमारा एक non-profit seeking organization है, हमने hospital and medical college खुल रखा है, medical college and hospital खुला हुआ है, अब इस medical college में, lecture देने के लिए, हम लोग South India के एक अच्छे doctor को बुलाते हैं, और उनको बोलते है, हमारे members को, members को क्या कर रहे है, knowledge दे रहे है, उनको हम लोग जो पैसे देते हैं, उसको हम लोग honorarium बोलते है, honor में किसी को पैसा देना, honor, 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 respect से, उसको हम लोग honorarium बोलते है, non-trading organization के लिए, ये honorarium एक टाइप का खर्चा है, employees को नहीं दे रहे हैं, उनकों को दे रहे हैं, ठीक है क्या दिवय नाम है कि दिवय ओके ठीक है, done, अब सुनना, इस chapter से कुछ practical बाते कर रहा हूं, पाँच मिनिट और, practical बात कर रहा हूं, ध्यान से सुनना, इस chapter से, पाँच टाइप के question दिखाई दे सकते हैं, कि आसर, पाँच टाइप के, सुनते जा, सब आता है तेरको, सब आता है, तुम लोग champion है, तुम लोग champion word का मतलब जानता है, तो तुम लोग चंपू है, चंपियन है, तुम लोग को सब आता है, तुम लोग खली रिवाईस सही से करो, ठीक है, सुनना ध्यान से, पहला टाइप का question, प्रिपेर सब्सक्रिप्शन अकाउंट, पांच मार्क, मेरे को नहीं लगता, क्लास में ऐसा कोई भी बच्चा है, जो आप सब्सक्रिप्शन अकाउंट ना बना पाए, पाइनल अकाउंट पुरा कंप्लीट किया, इंकम एक्स्पेंस अकाउंट बनाके, NTO कंप्लीट कर दिया, दूसरा, आपको ट्रायल बालेंस या रिलेटेड इन्फोर्मेशन दिया हुआ है, और आपको बोला, रिसीट पे नॉर्मली कम आता है, अगर ये आएगा तो ये 10 माग का आएगा, ये easy question होता है, चिंदी question होता है, tough नहीं होता है, ये आएगा तो 10 माग का, बहुत कम आता है ये, ठीक है, तीसरा, रिसीट पेमेंट गिवन, आपको बनाना है, income expenditure balance sheet, ये 10 से 20 माग का कुछ भी आ सकता है, 10, 15, 20, depending on the level of question, number of adjustments, etc, चौथा, income and expenditure and balance sheet given, इससे बनाना है, 10 से 15 आई लिखता हूँ, 10 से 15 कुछ भी आ सकता है, रिसीट पेमेंट से income expenditure balance sheet, income expenditure balance sheet से receipt payment, और last, income expenditure receipt payment दे दिया, बोला balance sheet बनाओ, 10 माग, ये 5 तरीके के question है, इसमें मेरे को कोई problem नहीं है, मेरे को पता है, बच्चे को adequate knowledge होती है, इतने सारे sum करने के बाद, बड़े चोटे करने के बाद, बच्चा कर लेता है, इसमें खली ध्यान रखना पड़ता है, revenue nature, capital nature, receipt payment है तो receipt payment में बीजाएगा, revenue nature है तो income expenditure, capital nature है तो balance sheet, ये दो में उतना दिक्कत नहीं होता, इन तीन टाइप के question को solve करते से मैं, कुछ बाते ध्यान में रखनी पड़ती है, जो मैंने हर type का sum solve करने से तहले आपको लिखवाया था, मैं एक बार repeat करा हूँ, please copy खोल लो, copy खोल लो, और एक एक type के जो topic है उसमें चले जाओ, पहला topic है, receipt payment दियाओ है, income expenditure balance sheet बनाना है, मैंने लिखवाया होगा 100%, please चले जाओ उसमें, please, एक बार मैं revise कराना चाहता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, सारे बच्चे अपनी copy में, topic में चले जाओ, receipt payment given, prepare income expenditure account and balance sheet, इंद्र, अब यहाँ पे मैंने आपके साथ क्या discuss किया था, सुनना ध्यान से, मैंने आपको बोला था, question में आपको दिया रहेगा receipt payment, और कुछ additional information, adjustment दिया वा रहेगा या asset liabilities की value दीवी रहेंगी, ठीक है, इससे आपको income expenditure balance sheet बनाना है, सबसे पहला काम question पढ़ते समय, हमेशा पहले adjustment वाला portion पढ़ो, उनमें जो जो item receipt payment से related है, उनको टिक करते जाओ, पहला काम, ठीक है, इससे क्या होगा, जब आप receipt payment यूज करके बनाओगे income expenditure balance sheet, जिन item में भी dots होगा, points होगा, उन item को आप अच्छे से पुरा पढ़के, adjustment करके, आप final income expenditure balance sheet में डालोगे, दूसरा, ये पहला question पढ़ने का तरीका, नीचे वाला part पढ़ा, फिर उपर वाले से connect करके, हमने लिख दिया, कौन सा से क्या point related है, अब question बनाने का तरीका क्या रहेगा, आप income expenditure का format बना लेंगे, balance sheet का format बना लेंगे, वो सकता है, आपको opening balance sheet बनानी पढ़ जाए, क्यों ब draw कर ले, receipt payment account का first receipt site से चालू करना है, हम लोगों, receipt site से, receipt site का पहला item रहता है, opening cash balance, ये opening cash balance बताना, opening cash balance, सारे बच्चे बताना, opening cash balance कहा चला जाएगा, opening cash या bank balance, receipt payment से उठके कहा जाएगा, तीन चीज़े, income expenditure, closing balance sheet, opening balance sheet, सबका answer सही है, opening balance sheet, done, इसके बाद opening cash हो गया, फिर आपको क्या दिखेगा receipt side में, receipts दिखेंगे, receipts का example दे रहा हूँ, subscription दिख सकता है, interest fee दिख सकता है, life membership PC दिख सकता है, donation दिख सकता है, sale of fixed asset दिख सकता है, तो आपको receipt को दो पार्ट में बाटना है, revenue nature का, इंदर, capital nature का, इंदर भी आ है, revenue nature का, capital nature का receipt, revenue nature का जो receipt है, revenue nature का जो receipt है, वो कहां चला जाएगा, income expenditure account में, income side में चला जाएगा, revenue nature का receipt मतलब subscription, donation, जो revenue nature के, general nature के, ये सारे income expenditure account में income side में चले जाएंगे, इनको income side में दिखाते समय याद रखना, अगर accrual basis से related कुछ adjustment है, जैसे accrued, pre-received, etc. वो सारे adjustment करने के बाद income expenditure में लेके जाना, subscription दियावाए 20,000, नीचे दियावाए accrued subscription 5,000, add कर देंगे, pre-received 2,000, less कर देंगे, वो वाला काम करने के बाद देखे जाना, ठीक है, capital nature वाला कहाँ चला जाएगा, balance sheet में, जैसे interest fee, capital fund से add कर देना, life membership fee, liability बोलके दिखा देना, special donation अगर कोई मिला है, fund बोलके दिखा देना, asset sell हुआ है, तो fixed asset से less कर देना, ये सारा काम हम लोगों को करना है, ये मेरा receipt side complete हो जाएगा, फिर हम लोग आएगे payment side में, payments, दो टाइप का payments, revenue nature का, capital nature का, revenue nature का, capital nature का, very good, आप लोग बिल्कुल सही answer दे रहे हैं, revenue nature का, capital nature का, revenue nature का payment कहा जाएगा, बताओ, income expenditure, but income expenditure में दिखाते समय कौन सा basis, accrual basis, यानि अगर salary दिया हुआ है, और नीचे कुछ outstanding salary, prepared salary वगएरा दिया हुआ है, तो उसको सही से आपको adjust करने के बाद, income expenditure में लेके जाना है, capital nature का expenditure कहा चला जाएगा, balance sheet में, investment खरीदा, balance sheet asset side, fixed asset खरीदा, balance sheet asset side, वहाँ पे asset side में जाके place कर देना, जाना है अगर price fund से related कोई price दिया, तो वह price fund से less कर देना, उसको asset side में मत दिखाना, price fund से less कर देना, यह हो गया, last आपको दिखेगा closing cash balance, यह closing cash balance कहा जाएगा, बताओ, sir, closing balance sheet में चला जाएगा, तो जब भी आप इस type के sum बनाओगे, आपको इन चीजों को दिमाग में रखना होगा, और मेरे हिसाब से मैंने copy में बहुत अच्छी तरीके से आपको यह वारा चीज लिखवा के रखा होगा, और कोई भी बच्चे को इस चीज में दिक्कत नहीं आना चाहिए, बहुत slow and study चलना है रे, मैंने बोला ना 3 घंटा कभी लगता ही नहीं है, सवा 2 घंटा, 5 घंटे म देगा, जो accrual का तुम adjustment करते हो, outstanding, prepaid, accrual, pre-receipt, उनको balance sheet में सही देगा दिखाना, opening है तो opening balance sheet, closing है तो closing balance sheet, यह याद रखना पड़ेगा, और यहीं पे तुम mark होगे, लेना क्या बात, तो यह हमने सीखा, अगर हम लोगों को बनाना है बताओ, क्या, receipt payment से income expenditure, अब CPT का बच्चा थोड़ी है, surplus time maths मिलेंगे, क्या maths exam, मैं 3 गंटे की बात कर रहा हूँ, 3 गंटे में maths exam कहां होता है तुमारा, क्या, तुम लोग क्या, खापी के आगया, रे, वो surplus carry forward नहीं होता है, maths का 3 गंटा आला, अकाउंट्स का, maths का 2 गंटा, C.A. Foundation, तुम लोग का बात समझ में नहीं है, मेरे को अनिकेत, आगे चलता हूँ, income expenditure and balance sheet से receipt payment बनाना, अब मैं बोल रहा हूँ, लिखूंगा नहीं, सु करता हूँ, ताकि वो लिख सकूँ, income expenditure से मेरे को balance, receipt payment बनाना है, एक एक चीज करके, सबसे पहले मैं question पढ़ूँगा, जो adjustment दिया रहेगा, उनको items के साथ link कर दूँगा, अब एक एक चीज, expenditure side से चालू करूँगा, expenditure side का हर item, हर item, दो पाट में बाढ़ सकता हूँ, cash nature का, non-cash nature का, non-cash nature का item, receipt payment account में नहीं जाएगा, cash nature का item, receipt payment account में जाएगा, income expenditure, income expenditure, expenditure, में जो expenditure side में आपको expenditure दिखाई देगा, salary भी दिखाई दे सकता है, फिर आपको depreciation भी दिखाई दे सकता है, फिर आपको honorarium भी दिखाई दे सकता है, बहुत सारे खर्चे आपको दिखाई देंगे, तो जो cash nature के खर्चे होंगे, वो receipt payment account में, payment side में दिखा देंगे, non-cash nature क खर्चे होंगे उनको receipt payment में हम लोग नहीं लेके जाएगे ठीक next जब मैं इसको receipt payment लेके जाओंगा ध्यान रखना ये बना हुआ है accrual basis पे जबकि मेरे को ये चाहिए cash basis पे तो जितने accrual adjustment है मेरे को सबको reverse करना होगा यानि अगर कोई outstanding salary है तो वो minus कर दूँगा क्योंकि वो payment नहीं हुआ है अगर payment नहीं हुआ है तो receipt payment में नहीं जाएगा अगर कोई prepaid salary है तो वो payment हो चुका है तो receipt payment में जाएगा मैं add कर दूँगा तो मेरे को सारे accrual adjustment को reverse करके किसमे convert करना है cash में expenditure side खतम फिर income side सारा जाते जाएगा एक एक करके receipt side फिर वही फरक होगा ये accrual basis प करके receipt में दिखाता जाओंगा income expenditure में जो surplus deficit दिया है surplus deficit वो receipt payment अकाउंट में नहीं जाएगा क्यों नहीं जाएगा surplus deficit कोई receipt payment फिर फैसा आया गया थोड़ी है ये तो मेरा final result था income minus expense का तो उसको कहीं नहीं दिखाना है तो expenditure item एक एक करके payment में जाएगा receipt item एक एक करके income item एक एक करके receipt में जाएगा next balance sheet जो cash and bank balance है cash and bank balance वो मैं opening closing balance बोलके opening and closing balance बोलके receipt payment account में दिखाऊँगा फिर हर एक asset liability को मेरे को analyze करना होगा analyze करने का मतलब ध्यान से सुनना मालो मेरे पास साल के शुरू में opening balance sheet दिया हुए investment 10,000 closing balance sheet में investment हो गया opening balance sheet में investment था 10,000 closing balance sheet में investment हो गया 25,000 कुछ बोलो comment करो 10,000 था 25,000 हो गया please comment करो very good sir 15,000 का purchase हुआ है अगर investment purchase करेंगे तो रोकणा लगेगा पैसा लगेगा तो वो payment side way मेरे को दिखाना होगा by investment purchase 15,000 मेरा fixed asset एक लाग था था साल के शुरू में और साल के end में 90,000 का हो गया एक लाग था 90,000 जिसमें 5,000 का depreciation है अब एक लाग में अगर 5,000 का depreciation है तो 95 होना चाहिए बड़ दिख रहा है 90,000 तो 5,000 का क्या हुआ होगा sale हुआ होगा वो sale receipt side में दिखना चाहिए हाँ sale हमेशा sale value पे आएगा तो आप देख लेना बेचते से मैं कोई profit loss तो नहीं हुआ था मानलो बोला 1000 रुपय के profit में बेचा तो 5,000 का asset 1000 के profit में बिखेगा तो कितने में बिखेगा 6,000 वो आपको receipt payment में दिखाना है आपको दिख रहा है opening building fund था लाख रुपया closing building fund हो गया 1,500,000 रुपया मतब 50,000 का कोई donation रिसीव हो है ये donation आपको receipt side में दिखाना है तो आपको हर item of assets and liabilities को balance sheet में compare करना होगा और उस comparison से अगर कोई receipt payment निकल के आ रहा है तो वो भी आपको दिखाना होगा क्योंकि receipt payment account में सिर्फ revenue nature का item नहीं आता capital nature का भी item आता है revenue nature का item मिल जाएगा income expenditure में capital nature का item मिलेगा balance sheet से और दोनों जाके आपका बनेगा receipt and payment account ये बच्चों को जादा simple लगता है ये बच्चों को थोड़ा सा tough लगता है क्योंकि यहाँ पे balance sheet को भी analyze करना है income expenditure को भी analyze करना है पहले बताईए क्या ये बात clear है पहले बताईए क्या ये बात clear है hundred percent done last income expenditure receipt payment दिया है balance sheet बनाना है मजेदार होता है ये मजेदार मेरा favorite करना क्या है बिलकुल simple receipt payment का opening closing जो cash है वो opening balance sheet closing balance sheet में cash बठा देना अब ध्यान से income expenditure का जो खर्चा side है expenditure side है उसको receipt payment के payment side से आपको टैली करवाना है लड़वाना है मालो expenditure में दियावे salaries पचास अजार expenditure में payment में दियावे salaries 45,000 कुछ comment करना है 50,000 का आपका दियावे salaries का खरचा payment दियावे salaries 45,000 comment करना है 5,000 outstanding Samir का comment 5,000 outstanding very good outstanding liability balance sheet में जाएगा balance sheet में दिखा देना तो हर item of expenditure has to be compared with the same item of payment हर item of income has to be compared with the same item of receipt और ये comparison में अगर कोई भी difference आएगा तो वो difference balance sheet में adjust होगा pre-paid, outstanding, pre-received, accrued बोल के और ये सबसे जो अज़ार काम है पूरे के पूरे chapter में उसके बाद जो fixed asset, investment वगेरा है वो हम लोग opening closing balance sheet में दिखाते जाएगे depreciation वगेरा, minus करना, sale वगेरा, हटाना वो सारा काम हम लोगों को करना है तो जब भी हम लोग receipt payment income expenditure से बनाएंगे सबसे ज़ादा काम है receipt का हर item को income से match करो difference balance sheet payment का हर item को खर्चे से match करो difference balance sheet फिर asset purchase किया interest fee वगेरा capital सब मिला वो सारा balance sheet में अलग से जाएगे तो ये तीन तरह के question मैंने तुमको class में भी करवाये थे और ये तीन तरह के question मैंने तुमसे discuss भी कर लिए क्या सारे बच्चों को class का जो written notes है उससे ये सारा चीज देखने को मिल जाएगा क्या सारे बच्चे इन सब चीज से comfortable है ये मेरा main part of discussion था यही discussion से question बनेगा इससे पहले जो भी discussion किया वो chapter का core था बट उससे question नहीं बनेगा question बनाने के लिए ये knowledge ज़रूरी है सारे बच्चे एकदम okay है with this are you through with this मेरा यहाँ पर revision complete होता है मेरे को सिर्फ एक question बनाना है क्या class record हो रहा है क्या बिलकुल record हो रहा है दीदी मैं हर class record करता हूँ मैं दूसरी बार नहीं कर पाता हूँ बात चान सारा मेहनत एक बार में लगा दो दूसरी बार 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 नहीं है भाईया टेस्ट कब है 31st August इंद्र चान चलिए अब मैं आपको एक question देता हूँ छोटा सा question है सारे बच्चे स्क्रीन पे उस question को पढ़ेंगे और उस question को हम लोग solve करेंगे as a revision और यह यहां से हो जाएगा आप लोग अपनी copy निकाल ले यह question है RTP सारे बच्चे question को read करें यह question मेरे को आपके साथ discuss करना है खोड़ा सा अलग type का है आपको लगेगा जैसे किसी का personal account बनाना है तो भी वो NTO में question दे दिया डॉक्तर दिनेश आफ्टर रेटारिंग फ्रॉम गवर्मेंट सर्विस स्टार्टे प्राइवेट प्राक्टिस अन 1st एप्रिल दो हसार अथारा प्राइवेट प्राक्टिस स्टार्टिस किया है तर यह नन ट्रेडिंग और्गनाइजेशन कैसे हुआ कुछ वेलपेर वगेरा भी कर देते हैं अच्छे आदमी है विट रुपीज एक लाख ऑफ इस ओन एक लाख खुद लगाया ठीक है एड वल लाख फिफ्टी थाउजन बॉरोड अट अन इंट्रेस्ट आफ ट्वेल परसेंट पर है नम एक लाख खुद लगाया डेड लाख रुपे का लोल लिया टोटल कितना रुपिया बिजनस में इनीशली डाला टोटल कितना रुपिया बिजनस में इनीशली डाला सारे बच्चे धाई लाख धाई लाख में कापिटल कितना क्या ये पूरा धाई लाग capital है धाई लाग में capital कितना एक लाग पूरा धाई लाग capital नहीं है मांसी और समीर एक लाग खुद का लगाया डेड़ लाग तो लोन पे लेके लगाया एक लाग रुपया capital है और डेड़ लाग रुपया जो है वो loan लेके रखा है, liability है अगर आज के दिन balance sheet बनाने दूँ न, balance sheet आज के दिन खली इसी transaction का, तुमको दिखेगा asset side में cash धाई लाग, liability side में capital एक लाग loan डेड़ लाग, तो balance sheet दोनों side तल्ली हो जाएगा धाई लाग पे जान, आगे चलता हो, interest की rate पर ध्यान रखना, interest की rate पर ध्यान रखना on security of his life policies, ठीक है, security दे के लिया है, loan, ठीक है his accounts for the year were kept on cash basis, जो accounts बनाता है, cash basis पे बनाता है पैसा आया तो record करेगा, गया तो record करेगा, accrual नहीं देखा है, accounts maintain किया है and the following summarized cash account is given, उसका summarized cash account आपको दे दिया एक बार cash account को फटाफ़ट रेट करो, फटाफ़ट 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 own capital एक लाख, loan डेल लाख, loan के उपर एक dot कर रहा हूँ, बताना क्यूं? loan में ऐसा क्या है, very good, sir interest calculate करना है आपको, तो sir ध्यान रखना है, ठीक है फिर prescription fee, visiting fees, fees from lecture, pension receive, ठीक है, इधर medicine, surgical equipment, motor car, motor car expenses, motor car expenses, ठीक है wages, salaries, rent of cleaning, general charges, household, household furniture, household expenses, household furniture, expense on daughter's marriage, interest on loan, balance and bank, cash in end बाद में पुछूँगा क्या है, क्या है, क्या नहीं, अभी तो इतना कुछ दिया हुआ है, ठीक है done, one third of motor car expenses may be treated as for private use of car dot कर देता हूँ, very good, drawings, very good and 15,000 of salaries are in respect of domestic servants, salaries का 15,000 domestic servants के लिए है ये भी drawings, very good, very good, आगे चलते है the stock of medicine hand on 31st March 2019 were valued at 47,500 31st March 2019, start किया 1st April 18 को, इस साल के शुरू में और end में medicine कुछ बचा हुआ है, इस साल medicine कुछ खरीदा था, क्या medicine खरीदा था, सारा medicine use नहीं हुआ, कुछ medicine अभी भी बचा हुआ है, आपको सही से बताना है बाद में, use कितना हुआ, ठीक है आगे, you are required to prepare इस capital account, capital account बनाना है, income expenditure account बनाना है, 31st March 2019 का, और एक balance sheet बनाना है as on that date, ignore depreciation on fixed tax, यह NTO से जादा, एक final accounts का question नहीं लग रहा है please comment करो, NTO से जादा, एक normal final accounts का question नहीं लग रहा है एक तो simple type का question बोला है, capital बनाओ, capital account, PLA बनाओ, balance sheet capital account हम लोग नहीं बनाते हैं, थे हम लोग balance sheet में ही दिखा देते हैं, opening plus capital introduction minus drawings वागेरा अब बोल रहा है account बना दो, बना देंगे, तो हम लोगों कोई इतना सा काम करने ही बोला है तो literally यह कोई income expenditure का question में तो NTO का है ही नहीं यह तो एक normal final account बनाने का question है, मैंने तो बोला थना final accounts ही बनाना है नाम change हो गया बस तरी, सारे बच्चे, मेरे साथ सारे बच्चे, मेरे साथ बनाएंगे एक-एक करके एक हो गया income and expenditure account for the year ended 31st March 19, please मेरी copy देखने की जरत नहीं है सारे बच्चे, मेरे साथ बनाएंगे, बैट के copy को ताकने की जरत नहीं है और अगर किसी को लगता है यार बाद में ही बना देंगे कि अभी क्या काम है, तो बाद में भी तो इतना ही time लगेगा यार अभी मेरे साथ रहे लो कुछ देर income expenditure account particulars amount, particulars amount या expenditure amount, income amount ठीक है, इसके बाद मेरे को बनाना है एक closing balance sheet rate क्या है balance sheet का 31st March 19 ठीक है balance sheet 31st March 19 फिर मेरे को बनाना है एक capital account sorry capital account तीन चीच done साथ करें income expenditure, balance sheet, capital account ठीक है सबसे पहला item पकड़ते हैं opening में आपको दिया वैप पहला यह जो line लिखा वैना यह वापस देखो यहाँ पे लिखा हुआ है वापस यहाँ पे लिखा हुआ है मेरे को बताओ जो लाख रुपिया opening में इंट्रोड्यूस किया opening में वो मैं कहां दिखाओ कहां दिखाओ आप जहां बोलेंगे यह क्या कोई income expenditure है या फिर कोई capital का आयवा पैसा है capital का पैसा कहां दिखाओ सारे बच्चे balance sheet में दिखाइए सर balance sheet में मुकेश बोल रहा है मुकेश सौरी मतना वृतिका बोल रही है capital में देखो उदय, अनिकेत, अनन्त, सिध्धी, मांसी जब capital account आपको बनाना है तो balance sheet में directly opening capital क्यों लिख रहे हैं वहाँ पर हम लोग सीधा closing capital रहा देंगे तो जब मेरे को capital account आल्रेडी बनाने बोला है मैं इसको यहाँ दिखाऊंगा buy cash account एक लाक रुपया introduce किया capital में balance sheet में मत दिखाऊ capital account में दिखाऊ buy cash एक लाक आगे चलू text loan loan 10,500,000 रुपया दिखा रहे 1,500,000 रुपया कहाँ दिखाऊं loan loan कहाँ दिखाऊं बच्चा बोल गया capital account balance sheet, balance sheet, balance sheet और एंट्रेस्ट नहीं, loan कहाँ दिखाऊं पहले वो बता balance sheet में चलिए loan मैं balance sheet में दिखाऊं loan कितना रुपया loan कितना रुपया कितना रुपया लोन बालन्स शीट में कितना लोन दिखाऊ ये रा question आपके सामने गेल लाक गेल लाक एक बार पेमेंट साइड चेक कर लो पेमेंट साइड बेरी पेमेंट तो नहीं हुआ है न इस साल वो सकता है साल वर में कुछ repayment भी हो गया हो ये चीज़ सिखाना चाहता हूँ तुमको सर कोई repayment नहीं हुआ है payment side में नहीं लिखा माल नो यहाँ पे लिखता loan repayed 10,000 माल नो यहाँ पे लिख देता तो फिर balance sheet में कितना दिखाते अगर माल नो लिख देता very good 1.4 lakh इसमें नहीं दिया हुए exam में चुपकी लिखने दे देगा ध्यान रखना उस बात पर तो यह मैं यहाँ से यह मिठाता हूँ क्योंकि loan का कोई repayment नहीं हुआ है balance sheet में loan आ जाएगा 1.5 lakh 1.5 lakh अब मेरे को बता इस पर interest का क्या करना था 12% interest साल के शुरू में loan दिया था तो पूरे साल का 1.5 lakh पे 12% कितना होता है 1.5 lakh पे 12% कितना होता है 18,000 यह खर्चा है कहां जाएगा income expenditure देख लो तो pay हो गया क्या पूरा एक बार देख लो तो pay हो गया क्या पूरा pay हो चुका है तो outstanding वगेरा कुछ नहीं आएगा मालो यहां payment में देता 15,000 payment में 15,000 तो 3000 का outstanding आता वो भी ध्यान रखना है आपको यही तो चीज है सीखने का कि आपको देख के समझना है उसका पूरा pay हुआ या नहीं 18 था 18 पे हो गया ठीक है तो खर्चा तो दिखाना ही पड़ेगा to interest on loan 8,000,000 का 12% 18,000 मिल गया नहीं पे कर दिया पूरा 18,000 आगे चलते हैं यह loan हो गया next prescription fee 3,30,000 कुछ बोले इसके उपर income very good चलो by prescription fee 3,30,000 next visiting fees fees from lecture पहले visiting fees पे आते हैं visiting fees एक पच्चिस visiting fees बोलिए income very good एक पच्चिस next fees from lectures fees from lectures 12,000 कुछ बोलिए income very good पच्चों कोई डाउट? पच्चों कोई डाउट? no, okay next pension received pension received pension क्या होता है जानते हो? government organization अगर government मतलब कोई काम करते हो government undertaking में तो तुमारे retirement के बाद तुमारे घर चलाने के लिए तुमारे government तुमको fixed amount देता है हर साल after retirement काम आपनी करे तो भी इसको pension बोलते हैं हम लोग ठीक है? बताईए pension receive हुआ है हम पूराने government organization में काम करते थे उनका यहाँ service छोड़ दिया retire हो गया है तो वो लोग हमको pension दे रहे ताकि मेरा मेरी पतनी का मेरे बच्चों का घर चल सके pension मिला pension very very good love you all अनन्द थोड़ा सा very good personal income है ना very good yes pension personal income है यह पैसा जो मिला है यह हमारा private clinic चला के नहीं मिला है तर lectures भी तो वो other income है उसका doctor है other income हो गया बट यह जो pension है ना यह मेरे personal capacity में मिलता है मेरे को और यह पैसा मैंने business में introduce किया है तो यह पता है कहां आएगा यह आएगा capital में by pension by pension एक लाग कितना था रहे पचास हजार by pension एक लाग पचास हजार यह बहुत अच्छा था बहुत अच्छा और बच्चों ने बहुत अच्छा capital बोला pension जो receive हुआ है यह pension हम past service करते थे government में हमने retire किया government ने बोला हर साल तुमको डेड़ लाग रुपए देंगे तुमारी जिंदगी तक तो यह जो डेड़ लाग रुपए मिलका है मेरे private clinic से नहीं मिल रहा है doctor की capacity में नहीं मिल रहा है तमीर अगर personal पैसा बिजनस में आए तो वो capital बोला जाता है pension capital है यह income नहीं हमारे private clinic का very good जिनों ने capital बोला very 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 good चलिए यह हो गया next medicine purchased 1,22,500 इससे related कुछ medicine का stock नीचे दिया हुआ है आप बताओ मिरे को क्या करना चाहिए आप बताओ मिरे को क्या करना चाहिए थोड़ा फटा-फट बताएंगे फटा-फट less कर देंगे expenditure में दिखाएंगे very good तो मैं दिखा रहा हूँ expenditure में to medicine consumed या used to medicine consumed या used 1,22,500 minus 47,500 1,22,500 minus 47,500 75,000 75,000 medicine consumed very good mansi इसको used भी बोल सकते हो medicine used और जो बचाओ मेडिसीन है वो कहाँ दिखाओ closing stock balance sheet very good stock of medicine stock of medicine 47,500 stock of medicine 47,500 मेरे इसाब से सब बच्चे आप लोग बहुत तेज है clear है आप लोगों को यह बात है आप लोग फोडेंगे एग्जाम में आपको पता है मतलब I can see जिस लेवल पर आपने घर बैठके भी preparation किया है ना that is commendable मतलब बहुत अच्छा preparation आप एक एक neat and clean concepts रखके आप अंसर कर रहे हो आप pension को capital बोल रहे हो medicine consume निकाल पा रहे हो these things are very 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 good and I salute you all अगर मैं आपकी जगा होता शायद घर बैठके मैं इतना अच्छा नहीं कर पाता क्यों? मैं वो वैसा प्राणी नहीं हूँ जो घर बैठके बढ़ सके बाहर घूमने का इच्छा करता है आप लोग भी शायद वैसे ही होंगे आप लोगों ने मन को तेज रखके बहुत अच्छी पढ़ाई किया and thank you so much for this पढ़ाई करेंगे हमेशा प्रेस करूँगा आपको नहीं करेंगे ज़ाड़ दूँगा एकदम सिंपल पंडा है नहीं आपने सच में पढ़ाई करके रखके हैं यह देखके लगता है कि चलो जो हम time spend कर रहे हैं time invest कर रहे हैं वो time कोई अच्छी जगा पे लग रहा है and this is creating a hell lot of assets for me आप मेरे लिए assets हो आप आगे जाके बहुत अच्छा करने वाले हो thank you so much आगे चलता हूँ यह हो गया मेरा यह हो गया मेरा फिर दियावे surgical equipments कुछ बोलिए surgical equipment खरीदा कीड फाड काटने का assets very good चलिए acid side surgical equipments नीचे बोला था depreciation ignore करना depreciation ignore करना ठीक है हम लोग तो ignore करने में माहीर है हम लोग को तो चलते चलते हैं अगर सर भी दिख जाते हैं तो हम लोग घुम के ignore कर देते हैं तो ये तो ignore ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग surgical equipment एक लाग पच्चिस हजार भाव नहीं मिलता किसको मेरे को मेरे को जो भाव मिलता हो तुम क्या समझेगा रहे trending trending ओ तेरे को ठीक है कोई बात नहीं ये दुख होगा तेरे को पका motor car एक लाग साथ हजार कुछ बोलिए motor car एक लाग साथ हजार एसेट चलिए आपने बोला तो एसेट बोलके दिखा देता हूँ एक लाग साथ हजार next motor car expenses साथ हजार नीचे कुछ बोला है नीचे वाला लाइन पढ़के बताओ परको डिवाइड करके बताओ ना कितना कितना expense चालिस हजार ओके कृतिका वेरी गुड समीर बोल रहा है drawings भी हजार वेरी गुड चलिए correct है आप लोग तू motor car expenses साथ हजार का टू थर्ड चालिस हजार ये खर्चा drawings का अदिखाऊंट drawings drawings capital account में वेरी गुड तू motor car expenses bracket में for personal use पी सजार वेरी गुड capital के debit side में अब ये हुआ ना बात balance sheet से less नहीं करके capital में दिखा रहा है क्योंकि capital account बना ही रहा हूं मैं next मैं speed नहीं हो रहा हूं ना slow चल रहा हूं मैं बिलकुल आगे चलता हूं wages salary बावन पान सो ये line जरूर पढ़े पावन पान सो wages salary ओके drawings हो जाएगा कुछ amount का amount का bifurcation दो amount का bifurcation दो 15,000 capital 37,500 expenditure very good लिख रहा हूं two wages and salaries 37,500 बावन पान सो माइनस 15,000 37,500 और balance sheet में two salary of servant 15,000 अरे 37,500 भी capital लिख दिया हूद है सब कुछ capital ओके income expenditure ठीक है आगे चलू next इन तीनों के बारे में कुछ बोलिए sorry तीनों के नहीं पहले इन दोनों के बारे में कुछ बोलिए income expenditure rent, fees, general charges, 24,500 fees, 24,500 next household expense, household furniture household expense, household furniture drawings, drawings, capital very good to household expense to household furniture कितना था रे 90,000 और 12,500 very good आगे दोड़ू expense on daughter's marriage daughter के marriage का खर्चा daughter marriage का खर्चा very good drawings 1,7,500 next interest का काम मैंने कर लिया bank और cash का closing balance bank और cash का closing balance balance sheet bank 55 cash 9 very good प्लीज टोटल चेक करो calculator आप लोगों के पास है प्लीज मैं भी calculate कर लेता हूँ 1,2,3,5,1,6,1,7 8,8,8,8,8,8,5,8,6,7 if I am not wrong 8,6,7 receipt side आ रहा है 8,6,7 प्लीज आप लोग भी करो ना help करो थोड़ा एक दो तीर चार 447 447 500 47 और 120 567 500 567 570 620 650 650 और 740, 740 और 37, 777, 777, 784, 500, 780, 2500, 857, 500, 867, ये भी 867 आ रहे, 10,000 का डिपरेंस, मेरा तो 867 आ रहे, अरे वो 10,000 लो नटा ना आ आ आपको, 867, मेरा तो नहीं आ रहे, ओके, मानसी बोल रहे है, ठीक है, 867, मैच हो गया, सर, अगर मैच नहीं होता तो, क्या होता सर, मैच नहीं होता तो क्या होता, कुछ ना कुछ difference होता जिसके बारे में question बोलता हो सकता है question बोला if there is any difference in payment treated as repayment of loan हो सकता है cash का balance दे देता bank के balance में question mark दे देता बोला निकालो तो वो आपको calculate करना पड़ सकता था opening cash गलत है समीर इस साल business start किये opening में तो यही है यही capital on loan opening cash कुछ नहीं है समीर गलत है यह चीज इस साल business start किया है मैंने तो opening cash तो capital on loan डालके ही आया था difference आता तो वो जरूर बोलता that may relate to repayment of loan that may relate to closing balance में एक छोड़ देता एक दे देता please keep in mind यही सब क्या होते है न exam में थोड़ा difference आ जाता है यहाँ explain दे दिया वहाँ पे थोड़ा ठेड़ा दे देगा ठीक done मेरा question complete चलो income expenditure को total लो income expenditure को total लो total लो मतलब total घर लो 4,45,467 surplus आएगा मेरे इसाब से आप net profit भी लिख सकते है net profit कोई दिक्कत नहीं है 242 का surplus बच्चा बोल रहा है तो मैं लिख रहा हूँ हाँ चेक कर ले न कोई दो-तिन जन हाँ कर दो ठीक है 242 बोल रहा है लोग यह कहाँ चला जाएगा यह कहाँ चला जाएगा capital capital का closing balance closing capital calculate कर लो 2,1,3,4,492 1,3,1,5,2,4,2,5,2,5 237 247 ओके 247 प्लीज चेक कर ले न capital 247 closing यह capital कहाँ बैठा दू यह capital कहाँ बैठा दू balance sheet में ठीक है यह capital balance sheet में बैठा दू बच्चे बोल रहे हैं यह सब आप कर सकते हो मेरे को तो वेट भी नहीं करना है capital closing यह सीधा closing है 247 तो मेरा balance sheet total 397 चेक कर लो ना आ रहा है क्या 397 यह एक छोटू सा question था थोड़ा अलग type का था इसलिए मैं सोचा कर लेते हैं यह normal income expenditure चे थोड़ा लग था इसलिए मैंने सोचा कर लेते हैं इसको आज नई बनाने बोलता तो भी मैं बोलता आपको capital बनाना चाहिए क्योंकि बहुत सारे drawings वगेरा के adjustment थे या तो drawing का एक working note बनाके total drawing फिर आप यहां पे capital में पेश कर देते हैं ओपनिंग कापितल एड पेंशन रिसीव लेस ड्राइंग्स ड्राइंग्स में सारा ड्राइंग्स का total एड सर्प्लस वैसे कर सकते थे देने बच्चा लोग everyone clear this completes our revision on NPO एक बाग वताओ are these revision sessions adding to your preparation adding to your preparation मेरे को तो इतना ही लगता है कि यार तुम अगर खुद बैठता पूरा chapter पढ़ने में मेरा जितना लिखाया है वह है 40 page 50 page every chapter हो जाता है जो थोड़ा अच्छा chapter होता है so it would have taken time and you could have missed some important points which I try कि मैं revisions में cover कर दूँ तो ये सब क्या अगर exam से पहले भी आपको exam से पहले अगर आपको videos मिल जाए जैसे मालो अपने September में, October में बार बार तो classes कर नहीं सकते तो क्या in revision से आप पढ़ाई कर सकोगे वापस क्या in revision videos से आप पुरा का पुरा पढ़ाई कर सकोगे वापस okay then it's good आपका आपको पता है आपने realize किया कि नहीं कि आपका syllabus खतम होने वाला है maximum बच्चों ने complete कर लिया inventory taking सिर्फ partnership company जिसमें तुम champion हो तुमको कोई time नहीं लगेगा उसमे दन है क्या चंपू champion very good चलो आज के लिए सिर्फ इतना ही thank you so much, bye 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 कल कौन सा revision होगा कल revision session नहीं लूँगा कल CMA की class है मेरी foundation की परसो लूँगा revision session और परसो मैं करूँगा NT हो गया न, rectification करना है मेरे को परसो फिर consignment लूँगा rectification और फिर consignment bye kata